हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त, आपका भाई साजिद। स्वागत है आपको मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो चलिए मैं आज आपको एक 3D floor plan explanation video बताने जा रहा हूं। बेसिकली ये एक 2D floor plan को 3D में कन्वर्ट करने के बाद ये एक्चुअली क्या है, कस्टमर का रिक्वायरमेंट है कि इसको जो है ना, फ्लैट, उनका जो फ्लैट है या घर है जो भी है, ये बनने के बाद उनको कैसे दिखेगा, वो बनने से पहले ही चाहते हैं कि वो देखना चाहते हैं। तो कस्टमर के रिक्वायरमेंट के हिसाब से मैंने 2D floor plan को जो है 3d floor plan में कन्वर्ट किया है, इसको जो है डिज़ाइन किया है, विजुअलाइज किया है। तो चलिए इसके डायमेंशंस को के बारे में आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ। ये 32 फीट्स लेंथ है, इसका जो लेंथ है ये टोटल 32 फीट्स इसका जो लेंथ है और 44.5 फीट्स इसका जो है विड्थ है। तो बेसिकली ये 32 फीट्स बाई 44.5 फीट्स इसका जो एरिया जो दिखाया जा रहा है वो इसके हिसाब से एग्जैक्ट और एक इंच का भी इसमें डिफरेंस नहीं रहेगा। तो इसका टोटल एरिया है 1435 square feets. Basically thirty two feets by forty four point five अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो 1435 स्क्वायर फीट्स आपको टोटल एरिया आएगा। मतलब इसका जो टोटल एरिया है, मैं आपको दिखाऊंगा, यहाँ से लेके यहाँ तक, मतलब इसका जो टोटल एरिया है ये जो है 1435 स्क्वायर फीट्स आपको इसका टोटल एरिया है। तो चलिए इसके बाद जो है ना इसका जो बिल्डअप एरिया है वो 1363 स्क्वायर फीट्स है। अब आप पूछेंगे कि बिल्डअप एरिया क्या है। बिल्डअप एरिया के माने मीनिंग, इसका मतलब ये है कि घर बनने के बाद, मतलब आपका घर बनने का जो एरिया है, मतलब इसका जो construction constructed area, constructed size जो है वो 1363 है। तो मैं इसका मतलब बताता हूँ। जब 1435 स्क्वायर फीट जो है ना, उसके अंदर से आप जो कंस्ट्रक्ट नहीं किया गया है, मतलब ये और जो ये ये जो एरिया है ना ये, तो इन दोनों एरियाज को, इन दोनों साइज को माइनस करने के बाद 1345 में से ये 1363 स्क्वायर फीट्स बिल्डअप एरिया आ रहा है। मतलब इन इस टोटल इस टोटल एरिया का बिल्डअप एरिया 1363 यहाँ से लेके यहाँ तक और यहाँ से लेके यहाँ तक, और ये जो एरिया है ना यहाँ से यहाँ तक, ये वाला एरिया, ये जो एरिया है, ये जो टोटल एरिया है बिल्डअप एरिया, ये 1363 स्क्वायर फीट्स है। तो चलिए मैं आपको इसका डायरेक्शंस के हिसाब से बताऊंगा। इसकी शुरुआत इसके डायरेक्शन से करेंगे। ये जो है नॉर्थ फेसिंग जो है इसका यहाँ पे है, नॉर्थ यहाँ पे है, साउथ यहाँ पे है, ईस्ट यहाँ पे है, वेस्ट यहाँ पे है। तो बेसिकली एज पर Vaastu, अगर आप Vaastu में बिलीव करते हैं तो कस्टमर के हिसाब से आपको पहले ही प्लान कर लेना है। अगर Vaastu में कस्टमर बिलीव करते हैं तो उसके हिसाब से आपको प्लान करना पड़ेगा। तो एज़ पर Vaastu इसका जो एंट्रेंस है वो हमको ईस्ट फेसिंग से लेना है, मतलब ये फेसिंग से हमको इसका एंट्रेंस लेना है। जैसे ही मैं इसको जूम इन करता हूँ, जूम इन करने के बाद आपको दिखेगा इसका जो हॉल है, इसका जो हॉल है ये देखिए 16 फीट 9 इंचेस, मतलब इसका जो लेंथ है ये 16 feet 9 inches by 12 feets, इसका जो विड्थ है ये 12 फीट्स विड्थ है इसका। तो बेसिकली ये हॉल जो है बहुत डिसेंट हॉल है। मैं इसके इंटीरियर के बारे में, इसके फ्लोरिंग के बारे में, इसके वुडवर्क के बारे में बाद में बात करूंगा, बट आप देखेंगे तो ये कितना परफेक्ट डिज़ाइन किया गया है, कितना अच्छा दिख रहा है। इसका लुक जो है ना बहुत बेहतरीन लुक इसका दिया गया है। तो इसका जो हॉल का जो एरिया है वो 16 feet 9 inches by 12 feet इसका जो एरिया है। उसके बाद हॉल में से जो है हम लोग एंटर करेंगे Dining Hall में, Dining एरिया में। Dining एरिया जो है 16 feet 3 inches by 10 inches, मतलब इसका जो है 16 फीट 3 इंचेस लॉन्ग और इसका विड्थ जो है 10 फीट्स है। तो बेसिकली ये बहुत अच्छा Dining एरिया है। ये क्या है, balcony के साथ आपको आएगा। Balcony के जो है स्लाइडिंग डोर्स है। तो बेसिकली जब आप यहाँ पर बैठ के डिनर कर रहे हैं, कुछ भी लंच कर रहे हैं, ब्रेकफास्ट कर रहे हैं, तो इसका बेहतरीन आपको प्लेजेंट फील आएगा। क्यों, मतलब ये जो balcony है, balcony के साथ साथ आपको इसका व्यू मिलेगा। तो बहुत बेहतरीन इसका जो है ना व्यू आपको मिलेगा जब आप यहाँ पे बैठ के आप डिनर या लंच कुछ भी कर रहे हैं तो इसका बेहतरीन लुक मिलेगा। इसके साथ साथ जो है ना ये ओपन, ओपन किचन इसको बोल सकते हैं, ओपन भी बोल सकते हैं। और ये कस्टम, कस्टमर जो है ना उन्होंने बोला था कि इसको ओपन रख दीजिए। अगर इनकेस में जब फ्लैट का जो कंस्ट्रक्शन टाइम जो चल रहा है ना उस टाइम पे मैं देखता हूँ, या तो ओपन कर लेता हूँ या तो यहाँ कुछ एक प्लेटफॉर्म बना लेता हूँ, ये उनकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से है, तो मैंने इसको ओपन रख दिया है। तो उसके बाद जब Dining में से kitchen में एंटर होंगे तो ये kitchen का जो डायमेंशन है वो है 11 feet 6 inches by 8 feet 8 inches, 11 feet 6 inches in length and 8 feet 8 inches in width. So basically इसका जो काउंटर टॉप है, यहाँ जो है गैस इसका है, यहाँ पे आपको इसका वो सिंक मिलेगा, यहाँ पे आपको यूटेंसिल्स धोने के लिए जगह मिल जाएगी। और ये जो है क्रॉकरी यूनिट या आप इसका जो है वार्डरोब बोल सकते हैं, किचन वार्डरोब बोल सकते हैं, क्रॉकरी यूनिट बोल सकते हैं। ये कस्टमर उनके हिसाब से वो प्लान करे हैं, मैंने तो इसमें डाल के रख दिया है। तो इसके अंदर से जो है ना five feets wide utility area जो है इसको इसके साथ दिया गया है। तो बेसिकली जब आप किचन में हैं तो आपको कुछ धोना है या बड़े यूटेंसिल्स धोना है या आपको कपड़े धोना है, तो ये एरिया जो है फाइव फीट्स वाइड एरिया, यहाँ पे एक वॉशिंग मशीन लगा ले सकते हैं आप, या फिर आप वॉशिंग मशीन नहीं लगा लिए तो यहाँ पे यूटेंसिल धोने के लिए बहुत बड़ी जगह है। ये फाइव फीट्स विड्थ बहुत बहुत बेहतरीन इसका जो विड्थ है वो हो जाएगा। तो चलिए इसके बाद जो है ना हम लोग चलते हैं balcony के अंदर। तो बेसिकली इसके अंदर दो balcony मतलब तीन balcony दिया गया। एक जो है ना अपने को इस तरफ एक balcony दिया गया और दो balcony जो है आपको बेडरूम में कॉमन की तरह दिया गया है। तो चलिए बा, balcony को बारे में बात करते हैं। तो इसके अंदर देखिए आप balcony जो है फाइव फीट विड्थ में जितना दिया गया है ये बेहतरीन विड्थ है। यूँ क्यों मतलब आपको जब एक्सेस के टाइम पे आएगा तो दो लोग भी या तीन लोग भी इसके अंदर एक्सेस के लिए मूवमेंट के लिए बहुत बेहतरीन इसका जो मूवमेंट रहता है ना वो होगा। तो मैं इसको जूम इन करके बता देता हूँ। देखिए आप इसका प्लान का जो जी क्वालिटी देखिए ये कितना अच्छा है, कितना जूम करने पे भी इसका पिक्सलेट नहीं हो रहा है। तो देखिए आप यहाँ पे जो है ना balcony को इसको कैसे यूज़ कर सकते हैं वो आपके हिसाब से है। तो चलिए इसके बाद जो है Dining Hall में से जो है फर्स्ट जो है ये थ्री बी एच के फ्लैट है। थ्री बी एच के मतलब three bedrooms which means one two three, master bedroom, common bedroom and this one is a children bedroom. So three B H K one two three bedroom और Hall और kitchen. तो इसका जो है ना थ्री बी एच के इसको कहा जाता है। तो चलिए इसके अंदर जो है ना ये मास्टर बेडरूम है। तो अब आप पूछेंगे ये मास्टर बेडरूम क्यों है, तो मैं मास्टर बेडरूम कैसे माना जाएगा, मतलब इसका जो डायमेंशंस है, मास्टर बेडरूम का जो डायमेंशंस है, जो साइज़ है, वो बाकी के दूसरे बेडरूमों से बहुत ज़्यादा होंगे। मतलब करीब दो फीट या कुछ भी रहने दो, लेंथ में दो फीट या एक फीट जो भी है वो ज़्यादा होगा। तो देखिए आप eleven feet eight inches by fourteen feet seven inches. तो देखिए आप यहाँ पर कहीं भी आपको इतना बड़ा बेडरूम का साइज़ नहीं मिल रहा है। तो इसको मास्टर बेडरूम कह सकते हैं और इसको कॉमन बेडरूम या से, सेकेंड बेडरूम भी कह सकते हैं और इसको जो है ना चिल्ड्रंस बेडरूम कह सकते हैं। क्यों मतलब ये चिल्ड्रन बेडरूम के हिसाब से इसको डिज़ाइन किया गया है। तो बेसिकली अगर मैं चाहता तो तो इसको छोटा करके दोनों का साइज़ सेम ले सकता था, बट कस्टमर का रिक्वायरमेंट ये था कि उनको जो है ना यहाँ पर मास्टर बेडरूम चाहिए और उसके साथ साथ उनका चिल्ड्रंस का बेडरूम चाहिए। तो उसके साथ साथ मैंने जो है ना उनका चिल्ड्रंस बेडरूम दे दिया। ये कॉमन बेडरूम या सेकेंड बेडरूम भी कह सकते हैं आप लोग।
तो चलिए इसके साथ साथ जो है ना, अगर मास्टर बेडरूम का जो साइज़ जो है बड़ा रहेगा तो बेसिकली उसका वॉशरूम का साइज़ भी बड़ा रहेगा। तो इसका वॉशरूम या टॉयलेट जो है इसका जो है six feet six feet six inches by six feet five inches जो इसका डायमेंशन है। तो इसका जो टाइल्स है इसके बारे में मैं मैं जो है ना आपको बाद में समझाऊंगा, इसका डिटेल एक्सप्लेनेशन रहेगा। तो उसके बाद जो है ना इसकी एक balcony दी गई है, मतलब अटैच्ड balcony है। तो बेसिकली इसकी जो अटैच्ड balcony है ये बहुत बेहतरीन balcony है। यहाँ पे एक रोड आ रही है आपको। तो बेसिकली ये रोड पे जो है ना आपको जब सनरेज अगर सनसेट होगा तो उस टाइम पे आप जब यहाँ बैठेंगे, अगर ऑफिस से आए या वर्क से आए, कुछ काम करके भी आ गए, यहाँ बैठेंगे तो बहुत आपको सुकून मिलेगा, आपको बहुत प्लीजेंट फील आएगा। तो फाइव फीट वाइड balcony है। तो इसके अंदर देखा गया तो आपको यहाँ पर balcony का जो है गार्डन भी आप झाड़ लगा सकते हैं और इसका एक्सेस जो है यहाँ पर बहुत अच्छा एक्सेस रहेगा। क्यों मतलब यहाँ पर स्लाइडिंग डोर है। एक्चुअली मैंने डोर का जो लेआउट है वो नहीं दिया है, तो जहाँ जहाँ भी ओपन हो रहा रहेगा वहाँ पे आपको डोर का साइड आपको समझ लेना चाहिए। तो चलिए वहाँ से हम लोग जो है ना सेकंड बेडरूम के अंदर चलते हैं। चलो ये किचन सॉरी ये चिल्ड्रन बेडरूम को बाद में एक्सप्लेन करता हूँ। उसके बाद जो है ना सेकंड बेडरूम में चलते हैं। तो सेकंड बेडरूम का जो साइज़ है ये twelve feets by thirteen feets का है और इसका जो बेड का प्लेसमेंट और वार्डरोब का प्लेसमेंट जो है ये अपोजिट अपोजिट दिया गया है, क्योंकि अगर मैं यहाँ देता तो इसका एक्सेस सही नहीं रहता और अगर मैं वार्डरोब जो है यहाँ देता तो वॉशरूम का एक्सेस सही नहीं रहता और मुझे जो है ना विंडोज़ को ये ढाप देता, मतलब ये छुपा देता। तो मैंने क्या किया, इसका जो वार्डरोब जो है इसके अपोजिट ही दिया है। तो बेसिकली हमको एक्सेस के बारे में भी सोचना पड़ता है। तो चलिए इसका जो प्लेसमेंट है उसका हो गया है। इसके बाद वॉशरूम के पास जाते हैं। तो इसके अंदर देखिए आप, तो कस्टमर्स का रिक्वायरमेंट क्या है, ये जो है मास्टर बेडरूम जो है उनके मदर फादर के लिए है, मतलब बड़े लोग हैं तो उनको उनके लिए जो है ये लोगों ने क्या किया है, एक्सेस के लिए मास्टर बेडरूम उनके मदर फादर उनके पेरेंट्स को दे दिया है। उसी के हिसाब से आप देखेंगे तो इसमें बाट आप देखेंगे तो इसमें दोनों में मैंने बाथ टब दिया गया है, बट बेसिकली इसके अंदर देखेंगे तो मैं बाथ टब नहीं दिया हूँ। क्यों मतलब वो ओल्ड एज हैं तो कस्टमर क्या कस्टमर का रिक्वायरमेंट ये है कि उनको बाथ टब नहीं चाहिए क्योंकि उनका यूसेज नहीं रहेगा। तो जस्ट मैंने इसमें कमर दे दिया है और शवर प्लेसमेंट यहाँ पे दे दिया है मैंने, यहाँ पे शवर प्लेसमेंट दे दिया है। तो बेसिकली ये ऐसा होता है कि कस्टमर जो बोलता है ना उसके हिसाब से हमको करना पड़ता है। तो बेसिकली इसमें यहाँ पे बाथ टब नहीं दिया है मैंने। तो इसके अंदर दो है ना, दो बाथ टब मैंने दिया है, एक यहाँ पे दिया है जो सेकंड बेडरूम है, यहाँ पे बाथ टब और यहाँ पे कमोड कमोड दिया गया है। उसके साथ साथ इसका विंडो जो है यहाँ पे है इसका प्लेसमेंट।
तो चलिए इसके बाद जो है ना हम लोग चिल्ड्रन बेडरूम में आते हैं। चिल्ड्रन बेडरूम का साइज़ जो है ten feet two inches by fourteen feet seven inches है। इसका जो एरिया ये है और छोटा वार्डरोब दिया गया है यहाँ पे जो है ना ये पढ़ने के लिए इनके बुक शेल्फ के तरह दिया गया है। तो उनका जो है वॉशरूम जो है सेम इसी के वॉशरूम के हिसाब से है, बट इनका जो है ना एक इंच ज़्यादा आएगा, बट उसका जो है ना उसको उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, उससे उसको कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्यों मतलब एक इंच नहीं दिख के आएगा। बट बेसिकली ये दो बाथरूम जो है ना एज पर प्लम्बिंग प्लान के हिसाब से मैंने डिज़ाइन किया गया है। जब भी हम लोग प्लान करते हैं तो हमको प्लम्बिंग, इलेक्ट्रिकल, ड्रेनेज ये सब चीज़ों का ध्यान रखकर प्लान करना चाहिए। तो देखिए इसके इसके साथ साथ जो है ना फाइव फीट वाइड balcony दी गई, तो इसके अंदर जो है ना ये बैठकर पढ़ भी सकते हैं या इसे हम बैठकर जो है ना अपना टाइम टाइम अच्छे से टाइम यूज़ कर सकते हैं यहाँ पर। क्यों मतलब जब सनसेट होगा तो यहाँ से इसका जो लुक है ना बहुत बेहतरीन आएगा। तो चलिए उसके बाद जो है ना मैं आपको इसके इंटीरियर के बारे में बताऊंगा। इंटीरियर, चलिए इसका इंटीरियर जो है ना बेसिकली मैंने इंटीरियर इसके अंदर बहुत नहीं दिया है, क्यों मतलब मैंने जब 3D में डाला था यार तो उस टाइम पे मेरे को मतलब इसके अंदर जितने भी मैं आइटम्स लूँगा, मतलब जितने भी मैं इसके अंदर जो है बेड वगैरह जितने भी लूँगा तो मेरा जो फाइल का साइज़ है वो बढ़ते जाएगा, उसके बाद मेरा हाँ, सिस्टम हैंग होने के चांसेस होते हैं। तो इसीलिए मैंने क्या किया है, floor three D floor plan के अंदर जो है मैंने बस जस्ट बेसिकली इसका जो है फर्नीचर प्लेसमेंट दिया है, जस्ट फर्नीचर प्लेसमेंट दिया है। तो चलिए इसका जो सोफ़ा है ना इसका प्लेसमेंट यहाँ पर है, सोफ़ा प्लेसमेंट यहाँ पर है, और जो है एक सिंगल चेयर सोफ़ा यहाँ पे है, उसका जो है एक रेस्टिंग टेबल है। और यहाँ पे देखेंगे आप तो मैं जूम इन करूँगा, जूम इन करने के बाद आपको यहाँ पे दिखाऊंगा। तो देखिए ये ये एक जो है ना ये टीवी यूनिट है। तो बेसिकली ये टीवी यूनिट जो है आप वुडन पे भी कर करा सकते हैं या फिर आप वॉल के ऊपर भी करा सकते हैं। तो बेसिकली ये क्या है, मैंने तो उनको एक रिक्वायरमेंट के हिसाब से दे दिया गया है, मगर उनके हिसाब से वो लोग डिज़ाइन कर लेंगे, ठीक है ना। तो चलिए उसके बाद जो है ना इसका जो फ्लोरिंग है, ये फ्लोरिंग आप समझ रहे होंगे कि मैंने यहाँ पे कारपेट क्यों दिया है, क्यों मतलब जब एंट्रेंस से जब ये लोग आएंगे तो मे भी हो सकता है पैरों को कुछ भी लगा लग चुका है, मिट्टी है, धूल है, तो और जब ये लोग आकर अंदर यहाँ बैठेंगे तो इसका कारपेट जो है ना उनको स्मूथ फील करेगा। तो इसीलिए मैंने क्या है यहाँ पे कारपेट दे दिया है ग्रीन कलर का मैट मैट कारपेट जो बोलते हैं ना, उस ऐसे दे दिया। तो उसके बाद जो है ना यहाँ पे डाइनिंग एरिया है। डाइनिंग एरिया में कस्ट मैंने बोला था कि कस्टमर को यहाँ पे जो है ना आप डार्क कलर का वुडन डार्क कलर का फ्लोरिंग टेक्सचर ले लीजिए, बट उन्होंने बोला कि मुझे जो है ना हॉल और डाइनिंग और किचन में जो है लाइट कलर्स यूज़ करना है, तो इसीलिए मैं यहाँ जो है लाइट वुडन टेक्सचर दिया गया है मैंने इसे। आप देखेंगे तो मैं यहाँ से जूम करूँगा तो देखेंगे यार आप कितना अच्छा इसका डिज़ाइन किया गया है, वुडन टेक्सचर दिया गया है इसको, लाइट वुडन टेक्सचर दिया गया है। तो यहाँ से जो है ना हम लोग किचन के अंदर जाते हैं। किचन के अंदर जहाँ पानी का यूसेज होता है, जहाँ गंदगी थोड़ी सी होती है ना, तो उस टाइम पे जो है ना हम लोग जो है वहाँ पर क्या नॉन स्किडी नॉन स्किड जो नहीं फिसलते हैं ना, उसके हिसाब से जो है नॉन स्किड टाइल्स यहाँ पे दिया गया है। ये बहुत बेहतरीन टाइल्स है। इसका डिज़ाइन, ये कलर कॉम्बिनेशन और टाइल्स जो है फाइनलाइज नहीं है, बट मैंने जो है कस्टमर को समझाने के लिए, कस्टमर को समझ के लिए मैंने इसमें ऐसा दिया। तो उसके बाद जो है balcony है, balcony में जो है मैंने कारपेट दे दिया है। कारपेट यहाँ पे अच्छा फील आएगा आपको, जहाँ जहाँ balcony है वहाँ पे मैंने कारपेट दे दिया है। और इसके बाद जो है bedrooms, bedrooms के अंदर जो है ना मैंने जो है वॉलनट वॉल लाइट वॉलनट का जो टेक्सचर है, वुडन फ्लोरिंग जो बोलते हैं ना, उसको दिया गया है। क्यों, मतलब ये कस्टमर का रिक्वायरमेंट है। अगर मैं देखा गया तो इसके अंदर मार्बल या ग्रेनाइट भी दे सकता था, बट कस्टमर के रिक्वायरमेंट के हिसाब से यहाँ पे जो है ना उनको वॉलनट ये फाइनलाइज किया गया था, उन्होंने यही डिज़ाइन उन्होंने फाइनलाइज किया है। और इसके अंदर जो है ना ये बेहतरीन लुक आएगा आपको जब आप इंटीरियर अंदर जाएंगे तो उसके हिसाब से आप देखेंगे तो ये बहुत बेहतरीन आपको इसके अंदर डिज़ाइन किया गया है। इसका जो प्लेसमेंट है वो बहुत बेहतरीन किया गया है। अगर इनकेस अगर कस्टमर बनने के बाद अगर उनको समझ ही नहीं आ रहा है तो वो फर्नीचर का प्लेसमेंट यहाँ से वहाँ कर सकते हैं। Basically it's not a problem. So just इसको बताने के लिए कि कैसा आपका फर्नीचर प्लेसमेंट आएगा, कैसे आपके वॉल्स आएंगे, उसके हिसाब से मैंने यहाँ पे दिया गया। तो ये जो वॉशरूम, ये टॉयलेट जो है, ये बाथरूम जो है, इसका जो है ना मैं वन इंच वाला टाइल्स दिया गया है। ये कस्टमर ने बोला था कि उनको जो है ना वन इंच टाइल्स, मतलब ये जो है ना बेसिकली ये एक एक इंच का टाइल्स की तरह दिखेगा जब ये लेआउट किया जाएगा। तो ये बहुत अच्छा कूल जो बोलते हैं ना, कूल एक एटमॉस्फेयर यहाँ पे क्रिएट करेगा। तो उसके हिसाब से मैंने जो है ना यहाँ पे भी कारपेट एरिया जो कारपेट है यहाँ पे भी balcony में भी वही यूज़ किया है मैंने। तो that's it guys, ये मेरा 3d floor plan है। एक्चुअली मैंने ही इसे डिज़ाइन किया है। टू डी floor plan को लेकर इसको 3d floor plan में कन्वर्ट किया है, three D S Max Photoshop use कर कर। तो बेसिकली आप देखेंगे तो इसका जो साइज़ है ना वो बहुत अच्छा साइज़ है। मैं कितना भी जूम करूँगा तो इसका पिक्सलेट नहीं होगा, आप देख रहे होंगे। तो देखिए गाइस, ये, ये कितना अच्छा डिज़ाइन किया गया। और मेरे बारे में आपको मैं बताना चाहता हूँ, मैं सिविल इंजीनियर हूँ। मुझे basically six years six point five years का इसके अंदर एक्सपीरियंस है एज ए सिविल इंजीनियर। तो आप देखिए कितना अच्छा डिज़ाइन कीजिए और कमेंट में भी बताइए कि आपको कुछ इसके बारे में कुछ डिटेल्स चाहिए या आपको प्लान के हिसाब से कैसा आपको मॉडिफिकेशंस करना है या आपको आपके घर के हिसाब से कैसा करना है। कमेंट सेक्शन में आप एक बार कमेंट कीजिए, मैं आपको ज़रूर आपको उसका वे बताऊंगा, उसका ज़रिया बताऊंगा कि कैसे करना है। तो last but not the least guys, एक बार मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल बटन को दबा दीजिए। तो let's get guys, thank you very much.